एक जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय चुटकुला दिवस सारे विश्व में मनाया जाता है। केवल आज ही नहीं, वरन रोज़ाना हँसी और खुशी का बहाना ढूंढते रहिए। यूँ तो हंसने के कई बहाने होते हैं, लेकिन इनमें से सबसे आसान तरीका है चुटकुला। जोक्स, चुटकुले और व्यंग के छोटे पद अक्सर हमारी हँसी को बेझिझक बाहर निकालते हैं। दुनिया में हज़ारों किस्म के चुटकुले प्रचलित हैं। कुछ किसी प्रमुख व्यक्ति विशेष पर आधारित होते हैं तो किसी समुदाय विशेष पर। अक्सर चुटकुले हमारी हँसी की वजह बनते ही हैं। हँसी जीवन के लिए अहम है और चुटकुले हँसी के लिए अहम है। हँसी और चुटकुलों के इसी संबंध को समझते हुए हर वर्ष एक जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय चुटकुला दिवस के रूप में मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय चुटकुला दिवस को दुनिया में हँसी फैलाने के मकसद से मनाया जाता है। इस दिन दुनिया में लोग अपने दोस्तों और करीबियों को चुटकुले बांटते हैं और खुशियाँ फैलाते हैं। हिंदी लोकप्रिय फ़िल्म जीने की राह के गीत की पंक्तियाँ हमसे बहुत कुछ कहती। जमाने वालों, किताबें गम में खुशी का ठिकाना ढूंढो, अगर जीना है तो हँसी का बहाना ढूंढो। महात्मा बुद्ध के कई शिष्य थे, उनमें से एक थे जापान के होतेई। ऐसा माना जाता है कि जब होतेई ने ज्ञान की प्राप्ति की और तब वह ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे, तभी से उन्होंने अपने जीवन का एकमात्र उद्देश्य बनाया लोगों को हंसाना और खुश देखना। होते ही जहाँ भी जाते वहाँ लोगों को हंसाते। इसी वजह से जापान और चीन में लोग उन्हें हंसता हुआ बुद्धा बुलाने लगे, जिसका अंग्रेजी में अर्थ है लाफिंग बुद्धा। बाकी बौद्ध गुफाओं की ही तरफ लाफिंग बुद्धा के भी अनुयायियों ने उनके एकमात्र उद्देश्य को देश दुनिया में फैलाया। चीन में लाफिंग बुद्धा को धन, वैभव, संपन्नता, सफलता और सुख शांति का देवता मानते हैं। बुद्धा के हँसते हुए चेहरे को खुशहाली और संपन्नता का द्वार समझा जाता है। विशेषज्ञों के अनुसार हंसना जरूरी है। सांस बाहर की ओर छोड़ते समय हा हा कर हंसने से शरीर के कई महत्वपूर्ण हिस्सों में रक्त का संचार सुचारू रूप से होता है, जिससे ये अंग मजबूत होते हैं। सांस को बाहर की ओर निकालते हुए खुलकर हो हो करते हुए हंसने से तंत्रिका तंत्र और पाचन तंत्र पर अच्छा प्रभाव पड़ता है और इनकी कार्य क्षमता बढ़ती है। हंसने से हम मन की शक्ति का अधिक से अधिक प्रयोग कर पाते हैं। हा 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 की आवाज़ में ज़ोर से हंसने से ब्लड सर्कुलेशन तेज होता है।
हंसना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होता है। रात को हास्य योग का अभ्यास करने से सारी चिंताएँ मिट जाती है और नींद अच्छी आती है। हंसने से सकारात्मक ऊर्जा का विकास होता है। हंसना भी एक योग है। हँसते समय हमारा दिमाग तनाव मुक्त हो जाता है। हंसने से इधर उधर भटक रहा मन स्थिर हो जाता है और ध्यान लगाना आसान हो जाता है। खूब हंसना हास्य ध्यान योग लगाने के लिए बहुत ज़रूरी है। चार्ली चैपलिन कहते थे, ज़िंदगी में सबसे बेकार दिन वह है जिस दिन आप नहीं हंसे। हंसने के मानसिक तनाव में कमी आती है। हंसने से टी सेल्स की संख्या में वृद्धि होने से हृदय रोग की कम संभावना होती है। हंसने से अल्सर, अर्थराइटिस, स्ट्रोक, डायबिटीज़ आदि के प्रभाव में कमी आती है। हंसने से ब्लड प्रेशर में कमी आती है। उस दिन को बेकार समझो आप जिस दिन हंसे नहीं। चेहरे की एक मुस्कान ही धरती पर एकता और शांति की शुरुआत है। हंसने से सकारात्मक ऊर्जा का विस्तार सारी धरती पर होता है। हास्य फ़िल्में तथा उनके हास्य से भरे गाने भी व्यक्ति के जीवन में खुशी लाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा। वर्तमान में सारा विश्व आतंकवाद, रोगों, ग्लोबल वार्मिंग तथा घातक शस्त्रों की होड़ से पीड़ित है। हास्य एक सार्वभौमिक भाषा है। हँसी में जाति, धर्म, रंग, लिंग, देश की सीमाओं से परे रहकर मानव जाति को एकता रूपी धागे से जोड़ने की क्षमता है। हँसी से सारे विश्व को जोड़कर लोकतांत्रिक एवं न्यायपूर्ण विश्व व्यवस्था का निर्माण कर सकते हैं। जीवन की हर परिस्थिति में हमारे चेहरे पर हँसी तथा मस्तिष्क में शांति बनी रहनी चाहिए। युगानुकूल एक विचार में बहुत शक्ति होती है। हमें सकारात्मक तथा मानवीय विचार की शक्ति को पहचानना चाहिए। इक्कीसवीं सदी में संसार के प्रत्येक व्यक्ति को मानव जाति की सेवा के विश्वव्यापी दृष्टिकोण को अपनाना चाहिए। हमारा पूरा विश्वास है कि हँसी अर्थात हैप्पी थॉट्स ही विश्व में वसुधैव कुटुंबकम की अवधारणा को साकार कर सकता है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।